Welcome to computer class. आज की क्लास में हम आपका चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम है introduction to M S office. M S office होता है आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्या होता है? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वह ऑफिस होता है जहाँ पर आपके पास कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स हो, मतलब जो भी एम एस माइक्रोसॉफ्ट के प्रोग्राम होते हैं, जितनी भी उसमें चीज़ें होती हैं, वो हम कहाँ रखते हैं? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में। ये एक ऑफिस वर्क के लिए बनाई हुई एप्लीकेशन है। मतलब आपके जो ऑफिस होते हैं, मतलब कार्यालय होते हैं, वहाँ पर भी आप जितने भी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड काम करते हो, मतलब अपने दस्तावेज़ों से संबंधित काम करते हो, वो कहाँ से सॉल्व होता है, मतलब कहाँ से वो काम हम करते हैं, किसकी सहायता उसमें लेते हैं? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की। जिसमें आपके पास सबसे पहला पॉइंट है M S Word. M S Word होता क्या है? Helps user in creating text documents. Documents बनाने के लिए, मतलब दस्तावेज़ों को बनाने के लिए हम किसकी मदद लेते हैं? हेल्प मतलब मदद। यूज़र कौन होता है? वह व्यक्ति जो कंप्यूटर चला रहा होता है, जो उसे ऑपरेट करता है, जो कंप्यूटर चलाता है, उसे हम क्या कहते हैं? यूज़र। मतलब वह व्यक्ति जो यूज़र होता है उसकी वो मदद करता है। कौन मदद करता है? एम एस वर्ड। किस चीज़ के लिए? डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए, मतलब दस्तावेज़ों को बनाने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास M S Excel. M S Excel आपके पास क्या होता है, जिसमें हम न्यूमेरिकल स्प्रेडशीट्स का यूज़ करते हैं। न्यूमेरिकल मतलब होता है आपकी डिजिट, जैसे वन से लेके हंड्रेड तक या जितनी भी जितनी भी डिजिट होती हैं उतनी डिजिट हम उसमें यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर मान लो आपने रिपोर्ट कार्ड बनाने हैं, आपको सभी को पता है रिपोर्ट कार्ड कैसे दिखते हैं, जिसमें आपका नाम हो, आपकी क्लास हो और आपके एग्ज़ाम, हर एक पेपर का नंबर दिया हो, और एंड में क्या होता है उसे जोड़कर दिखाया जाता है कि आपके इतने में से इतने नंबर हो। इस तरह के बनाने के लिए, इस तरह के डॉक्यूमेंट्स मतलब दस्तावेज़ों को बनाने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? एम एस एक्सेल का। इसके बाद थर्ड पॉइंट आपके पास है M S power point. M S power point वह होता है जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम प्रेजेंटेशन देते हैं। प्रेजेंटेशन देना मतलब क्या होता है, जैसे कि मैं आपके साथ इस टाइम प्रेजेंटेशन दे रही हूँ, किस तरह से मैं आपको फ़ोन की स्क्रीन पे कोई चीज़ दिखा रही हूँ, ठीक है, इसमें आपके शब्द मिले हुए हैं और मेरी वॉइस, मेरी आवाज़ है, फ़ोटो है, मतलब ये क्या है, एक तरह की प्रेजेंटेशन है। तो इस तरह के प्रेजेंटेशन को बनाने के लिए किसकी सहायता ली जाती है? एम एस पावर पॉइंट की।
इसके बाद है M S Access. M S Access में हम क्या करते हैं, जितने भी हमने कंपेयर करनी होती हैं चीज़ें, okay, to manage information that can be search, compare, change और मैनिपुलेटेड। मतलब जितनी भी इंफॉर्मेशन होती हैं, इंफॉर्मेशन मतलब सूचनाएं, उनको हम क्या कर सकते हैं, सर्च मतलब खोज सकते हैं, कंपेयर मतलब तुलना कर सकते हैं, चेंज मतलब बदल सकते हैं। मतलब अगर हम सूचनाओं को बदलना चाहते हैं, उनकी तुलना करना चाहते हैं या फिर उन्हें ढूंढना चाहते हैं, तो इसमें हम किसका उपयोग करते हैं, MS Access का। उसके बाद आपके पास है M S look Outlook. M S Outlook वह चीज़ें होती हैं जिसमें हम क्या करते हैं, मेल्स को मतलब मैसेजेस को क्या करते हैं, रिसीव करते हैं, मतलब अपने पास लेते हैं और औरों को भेजते हैं, जिसके लिए हम किसका यूज़ करते हैं, MS Outlook का। लास्ट पॉइंट आपके पास आता है M S publishers. M S publishers क्या होते हैं, जिसमें आप पब्लिक को अपनी चीज़ें, पब्लिक कौन होती है, जनता, लोग, लोगों को अपनी चीज़ें दिखाने के लिए कोई ग्रीटिंग कार्ड्स बनाते हैं। ग्रीटिंग कार्ड्स मतलब क्या होते हैं, आपने देखे होंगे, जैसे शादी के कार्ड हो गए, बर्थडे कार्ड हो गए, ठीक है, किसी फंक्शन के कार्ड हो गए, तो ये सारे कार्डों को बनाने के लिए हम किसकी हेल्प लेते हैं, MS पब्लिशर की। आज ही क्लास में मैंने आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के सभी पॉइंट्स को एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आपको कोई बात समझ नहीं आती है तो आप ऑनलाइन क्लास में भी पूछ सकते हैं या मुझे कॉल या मैसेज भी कर सकते हैं। आज की क्लास में आपके लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.